तो मध्य प्रदेश की 230 विधानसभा सीटों के लिए मतदान आज होगा। एक ही चरण में प्रदेश भर में होने वाले इस वोटिंग में सियासी दिग्गजों की साख दांव पर है। बीजेपी ने इस चुनाव के लिए 230 कैंडिडेट्स को मैदान में उतारा, जबकि कांग्रेस ने दो सौ उनतीस सीटों पर ही अपना दम आजमा रही है वो। तो कांग्रेस ने एक सीट जतारा विधानसभा लोकतांत्रिक जनता दल के लिए छोड़ी है, तो वहीं मैदान में बीएसपी, एसपी, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी, स्पार्क्स और तमाम निर्दलीय प्रत्याशी कुल मिलाकर 2899 उम्मीदवार मैदान में हैं। और इन सभी प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला आज पांच करोड़ चार लाख तैंतीस हजार उन्यासी मतदाता अपने मतों का इस्तेमाल करेंगे। बासठ हजार एक सौ बहत्तर वोट पोस्टल बैलेट से अब तक पड़ चुके हैं और अब बारी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बटन दबाने की है। इधर चुनाव आयोग ने भी मध्य प्रदेश में मतदान कराने की पूरी तैयारियां की हैं। तीन लाख से ज्यादा मतदान कर्मी लगाए गए हैं, सुरक्षा कर्मी भी लगाए गए हैं, लगभग अस्सी हजार। तो सुरक्षा के लिहाज से किस तरह से चाक चौबंद व्यवस्थाएं की गई हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं। बेहद महत्वपूर्ण दिन है आज मध्य प्रदेश के लिहाज से, क्योंकि मध्य प्रदेश में इस बार सत्ता पर कौन काबिज होगा हर कोई ये जानना चाहता है। ग्यारह दिसंबर को हालांकि नतीजे आएंगे, लेकिन उसके पहले किस तरीके से तमाम दावपेच भी देखने को मिले हमें चुनावी मैदान में। प्रधानमंत्री ने रैलियां की, तो वहीं कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी भी चुनावी मैदान में तमाम मुद्दों को रखते नजर आए थे। और इस बीच सबसे ज्यादा अगर कोई मुद्दा गूंजा है तो वो रफाल का है। और ऐसे में जो मेन और अहम मुद्दे होते हैं विधानसभा चुनावों में, दरअसल वो मुद्दे होते हैं कि क्या एक तरीके से कहें कि राज्य के विकास की बात उसमें होगी या नहीं होगी, तमाम चीज़ें जो लोगों के भी जहन में चल रही थी। लेकिन मध्य प्रदेश में बहुत अहम फैक्टर है इस बार बागियों का, क्योंकि बागी किस तरीके से खेल ना बिगाड़ दे इसकी चिंता लगातार सता रही थी सभी को। और हालांकि आखिरी वक्त तक जब लिस्ट फाइनल की गई उस वक्त तक यही कोशिश हो रही थी कि किस तरीके से बागियों को साधा जाए, कैसे बागियों को मना लिया जाए, और वो कोशिशें अंतिम चरणों तक भी होती हुई नजर आ रही थी। तो एमपी के सीहोर में बुधनी विधानसभा का क्या कुछ हाल है वो भी समझिए।
मैं आपको एक चित्र भी दिखाना चाहता हूं कि किस तरीके से यहाँ जो यहाँ चुनाव है, चुनाव को लेकर के किस तरीके से उत्साह है। और यहाँ पे केक भी काटा जा रहा है क्योंकि ये पिंक बूथ है और पिंक बूथ होने की वजह से यहाँ पे, क्योंकि ये महिलाओं के लिए स्पेशल ये बूथ बनाया गया है ये, और यहाँ पे केक काटा जा रहा है। और ये जो काटने वाले भी हैं ये पहली बार मतदान करने जा रही हैं, ये एक मतदाता हैं, पहली बार मतदान करने के लिए जा रही हैं। और उसके बाद एक इसका शुभारंभ किया गया है। सुगम बूथ यहाँ पे बनाई गई है जो कि विकलांग के लिए बूथ है और ये बूथ क्रमांक 116, 17, 18 ये ये बूथ क्रमांक यहाँ पे है। और ये पूरी की पूरी तरीके से एक तैयारी की गई है चुनाव आयोग की तरफ से और चुनाव आयोग की तरफ से कोशिश ये जरूर है कि हर तबका, हर वर्ग यहाँ पे आकर के इस चुनाव में जुड़े। मैं क्योंकि एक मतदाता पहली बार ये मतदान करने के लिए जा रही हैं तो उनसे ही पहले मैं बात कर लेता हूं। मैं कितना उत्साहित हैं आप मतदान को लेकर के? केक भी आपने काट दिया आपने,
बहुत एक्साइटेड हूँ।
क्या सोचा है आपने, कौन कौन से ऐसे मुद्दे रहेंगे जो जहन में जिसमें जाकर के आप अपना वोट कास्ट करें?
जिसे जो ज़्यादा डेवलपमेंट करता है इंडिया के लिए ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेगा उसको वोट देना है।
डेवलपमेंट और ये सारी चीजें है, लेकिन सबसे बड़ी है कि महाकौशल का रण है और यहाँ पे दोनों प्रदेश अध्यक्ष, दोनों पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष इस जगह से आते हैं। कई नेताओं की यहाँ पे सीधे तौर पे देखा जाए तो साख है। और जबलपुर जिले की यदि हम लोग बात करें तो आठ विधानसभा सीट्स को, इसमें आठ विधानसभा सीट्स हैं, इसमें जो पिछली बार यदि देखा जाए तो छह पे bjp काबिज रही और यहाँ पे bjp का हमेशा से परचम रहा है। और लेकिन अब ये देखना होगा कि आखिर में इस बार किस तरीके का, क्योंकि लहर जो इस तरफ देखने को मिल रही है, कांटे की टक्कर दिखाई दे रही है, चाहे वो जबलपुर पश्चिम हो, चाहे कैंट हो, चाहे उत्तर मध्य हो, ये सभी जगहों पे बरगी विधानसभा क्षेत्र हो, इन सभी जगहों पे सीधे तौर पे देखा जाए कांटे की टक्कर यहाँ पे देखने को मिल रही है।
madhya pradesh विधानसभा चुनाव के लिए आज मतदान होना है और इस वक्त हम बुधनी विधानसभा क्षेत्र यानी shivraj singh chouhan मुख्यमंत्री के कंस्टिट्यूंसी में हैं, जहां पे मतदान करेंगे। ये क्षेत्र, ये जगह है भवन जैत जगह कहते हैं, जैत गांव बोला जाता है। मतदान केंद्र संख्या 24 है, 156 बुधनी विधानसभा सीट पर से चुनाव लड़ते हैं। वो लगातार तीसरी बार चुनाव जीते हैं और ये चुनाव मैदान में इस बार है। अभी तमाम लोग अभी आ रहे हैं, जा रहे हैं, लेकिन मतदाता यहाँ आके मतदान करेंगे। जो मतदान के कर्मचारी हैं, जो भी अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, सब यहाँ मौजूद हैं। सब चीज़ों की जांच की जा रही है ताकि कोई गड़बड़ी ना हो, समय से मतदान शुरू हो सके। इसके लिए देखिए सारे लोग पहुंच चुके हैं। एक एक करके जो डिटेल्स है, वोटर लिस्ट है, उसको देखा जा रहा है, बाकी तैयारी की जा रही है। यहाँ वीवीपैट और जो कंट्रोल यूनिट है उसको देखा जा रहा है। पीठासीन अधिकारी यहाँ मौजूद हैं। सर, क्या तैयारी आप लोग कर रहे हैं और क्या, क्या माना जाए कि आठ बजे से पहले सब तैयारी आप लोग कर लेंगे?
आठ बजे से पहले तैयारी हो जाएगी चुनाव, आठ फिर आठ बजे तैयार हो जाए, चालू हो जाएगा।
क्या कितने वोटर हैं यहाँ पे?
आठ सौ निन्यानवे वोटर हैं।
सीएम यहीं मतदान करते हैं?
सीएम यही मतदान करेंगे।
क्या कोई समय है उनका कितने बजे आकर मतदान?
नहीं, ऐसा कोई ऐसा कुछ नहीं बात मालूम है, जब वो आएंगे तो मतदान करेंगे सब।
लगभग अगर बात करें तो आठ बजे से मतदान शुरू होना है। आपकी तैयारी कितने देर में अब पूरी हो जाएगी?
अभी हमारी तैयारी तो होना, मॉक पोल होगा, मॉक पोल के बाद सीलिंग करेंगे, सीलिंग के बाद वोटिंग चालू होगी।
अच्छा, मॉक पोल कितनी देर में करेंगे आप लोग?
मॉक पोल करेंगे सात, पौने सात बजे करीब।
पौने सात बजे के आसपास। तो अपनी तरफ से पूरी तैयारी आपने कर रखी है।
अपनी तैयारी पूरी रखी।
वीवीपैट कहाँ पे है, दिखाना चाहेंगे आप हमको?
वीवीपैट अंदर है, बहुत फिलिंग होती है।
अब आपको दिखाना चाहेंगे, ये देखिए ये तैयारी है जहाँ लोग आते हैं, मतदाता आते हैं यहाँ से। वहाँ पहले आपको निशान लगाई जाते हैं हाथ में और यहाँ आकर मतदान किया जाता है। ये सेक्रेट जगह होता है, यहाँ जल्दी आपको अलाउड नहीं होता। इसमें वीवीपैट भी है और साथ साथ यहाँ ईवीएम मशीन भी है जिसमें बटन दबाते हैं जहाँ से वोट होता है। तो लगभग पूरी तैयारी बुधनी कंस्टिट्यूंसी जो है, बुधनी विधानसभा सीट पर खासतौर पर उस जगह पर जहाँ मुख्यमंत्री मतदान करेंगे वहाँ हो चुकी है। पहले मॉक पोलिंग की जाएगी और मॉक पोलिंग के बाद आठ बजे से पोलिंग का काम शुरू हो जाएगा और लगभग पूरी तैयारी यहाँ कर ली गई है। कैमरामैन शंकर मलिक के साथ रवि त्रिपाठी, जी मीडिया, बुधनी।
तो तीन सीटें जो एक तरह से कहें कि नक्सलाइट एरियाज में है, वहाँ पर वोटिंग शुरू हो चुकी है, लेकिन बाकी सीटों पर आठ बजे से वोटिंग शुरू होगी और इसको लेकर जो तैयारियाँ हैं वो लगातार हम आपको बता रहे हैं। तो जी मीडिया संवाददाता ब्रह्म प्रकाश इंदौर के उस बूथ पर पहुँचे जहाँ से बीजेपी नेता कैलाश विजयवर्गीय मतदान करेंगे।